Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI exam तक में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ITI electrician theory के जो है सेकंड ईयर के Question Paper की। तो 18 दिसंबर 2021 को जो एग्ज़ाम हुआ है, इसका जो है आंसर की आज के वीडियो में देखने वाले हैं। तो अगर आप लोग जो है चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपका एग्ज़ाम जो है 20 दिसंबर को होने वाला है तो आप सभी वीडियो को जो है कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि यही पेपर जो है 20 तारीख को भी आने वाला है। तो वीडियो को जो है कंप्लीट देखिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं ट्रेड थ्योरी का ये पेपर है, आप सभी अपनी आंसर की मिला लीजिएगा। यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया है, शेडेड पोल मोटर का उपयोग जो है कहाँ पर किया जाता है। शेडेड पोल मोटर का यूज जो है कहाँ पर आप सभी करते हैं। तो करेक्ट आंसर इसका है हेयर ड्रायर में इसका यूज करते हैं। यहाँ पर जो है जो बाल काटने वाली मशीनें होती हैं उसमें जो है शेडेड पोल मोटर का यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन क्या पूछा गया है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, अल्टरनेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया के कारण डीमैग्नेटाइजिंग प्रभाव की भरपाई जो है कैसे करें। तो अल्टरनेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया के कारण जो है जो डीमैग्नेटी मैग्नेटाइज क्रिया जो उत्पन्न होती है उसको जो है भरपाई कैसे कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर है फील्ड उत्तेजना धारा में वृद्धि करके जो है इसकी भरपाई कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, डीसी यदि डीसी शंट मोटर की फील्ड वाइंडिंग ओपन सर्किट में हो तो गति क्या होगी। अगर डीसी शंट मोटर की फील्ड वाइंडिंग जो है ओपन सर्किट में हो तो गति जो है कैसी होगी। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है इसकी गति जो है बहुत तेज हो जाएगी, बहुत तेज गति में ये चलने लगेगी। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर जो है चौथा क्वेश्चन पूछा गया है, आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का यहाँ पर उपयोग किया जाता है। आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का यूज यहाँ पर किया जाता है। तो करेक्ट आंसर है ग्राउलर का यहाँ पर यूज किया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस कई सारे एग्जाम में जो है पूछा गया है। आप सभी electrician के यहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो उसमें भी ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। तो इसके अलावा आप सभी को मैं यहाँ पर बता देता देना चाहता हूँ, अगर आप जो है electrician के सारे वीडियो को देखना चाहते हैं तो एक बार जो है प्लेलिस्ट को ज़रूर यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। प्लेलिस्ट पे जो है electrician के सभी प्रीवियस ईयर पेपर आप सभी को जो है मिल जाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है और प्लेलिस्ट चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइएगा, वहाँ पर भी लिंक दिया गया है।
तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा पूछा गया है, डीसी जनरेटर में क्या प्रभाव होता है अगर इसे लंबे समय तक जो है बंद रखा जाए। डीसी जनरेटर में क्या प्रभाव होगा अगर जो है इसे लंबे समय तक जो है अगर बंद रखा जाता है। तो करेक्ट आंसर इसका है अपने अवशिष्ट, अपने जो है अवशिष्ट चुंबकत्व को ये क्या होता है, खो देता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छठा यहाँ पर क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर छठा पूछा गया है, अवशिष्ट चुंबकत्व के अभाव में किस प्रकार का डीसी जनरेटर जो है काम करता है। अवशिष्ट चुंबकत्व के प्रभाव में जो है किस प्रकार का डीसी जनरेटर काम करता है। तो करेक्ट आंसर इसका है सेपरेटली एक्साइटेड जनरेटर जो है इसका यहाँ पर काम करता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सातवां पूछा गया है, निम्न विकल्पों में से डीसी आपूर्ति पर कौन सा दीप लैंप जो है काम करता है। डीसी आपूर्ति में जो है कौन सा लैंप काम करेगा, यानी कि अगर किसी भी लैंप को जो है डीसी सप्लाई दिया जाए तो कौन सा लैंप जो है काम करेगा। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है प्रदीप्त लैंप यानी कि फ्लोरोसेंट लैंप जो है ये केवल डीसी पर काम करता है, बाकी सभी क्या करते हैं एसी पर काम करते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए, भूमिगत कंड्यूट पाइप वायरिंग को और क्या कहते हैं। भूमिगत कंड्यूट पाइप की वायरिंग को जो है क्या कहा जाता है। तो इसे जो है डक्ट वायरिंग कहते हैं या फिर छदम वायरिंग कहते हैं। भूमिगत कंड्यूट यानी कि ज़मीन के अंदर जो पाइप की वायरिंग की जाती है इसको जो है डक्ट वायरिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नौवां यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर नौ पूछा गया है, अल्टरनेटर पर क्या अंकित होता है, यानी कि अल्टरनेटर की रेटिंग जो है किसमें की जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है इसकी रेटिंग जो है केवीए में करते हैं या फिर भी एमवीए में किया जाता है। दोनों में से कोई भी अलग-अलग आ सकता है या फिर दोनों एक साथ आ सकते हैं, जैसे कि इस क्वेश्चन में आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर दसवां क्या पूछा गया है, थ्री फेज यानी कि थ्री फेज प्रेरण मोटर के घूर्णन की दिशा को परिवर्तित किए जाने के लिए जो है क्या करना चाहिए। तो करेक्ट आंसर इसका है किन्हीं दो फेजों को जो है आपस में क्या करना चाहिए, बदल देना चाहिए। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पूछा गया है ग्यारह नंबर का, किस प्रकार का डायोड एक विशेष धारा में वोल्टता को नियंत्रित करता है। किस प्रकार का डायोड जो है ये धारा में वोल्टता को नियंत्रित करता है, यानी धारा में वोल्टेज को कंट्रोल करता है। तो ये कौन सा डायोड होता है, जीनर डायोड होता है। तो जीनर डायोड यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह है, थ्री फेज प्रेरण मोटर में प्रति फेज कुंडलियों की संख्या जो है कितनी होती है। तो करेक्ट आंसर इसका है कुंडलियों की कुल संख्या बटे जो है फेजों की संख्या के ये बराबर होता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तेरह नंबर का यहाँ पर पूछा गया है, स्पॉट लाइट का उपयोग जो है कहाँ पर किया जाता है? स्पॉट लाइट का यूज जो है कहाँ पर करते हैं? तो करेक्ट आंसर इसका है थिएटर में जो है इसका यूज किया जाता है। थिएटर जो होते हैं उसमें जो है स्पॉट लाइट का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिरोधक सामग्री ई वर्ग के प्रतिरोधन से संबंधित होती है? कौन सी जो है प्रतिरोधक सामग्री जो है ई वर्ग के अंतर्गत आती है? तो करेक्ट आंसर है चमड़े का पेपर यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आईजीबीटी का जो है पूरा नाम पूछा गया है। तो आईजीबीटी का जो है पूरा नाम क्या होता है? इंसुलेटेड गेट बाईपोलर ट्रांजिस्टर इसका जो है पूरा नाम होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, यहाँ पर आप सभी इसको याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, आरसीसीबी का जो है पूरा नाम पूरा पूछा गया है। आरसीसीबी का जो पूरा नाम होता है रेसिड्यूल सर, करंट सर्किट ब्रेकर इसका जो है पूरा नाम होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। इसके अलावा जो है ईएलसीबी का पूछा जा जा सकता है। तो अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर जो है ईएलसीबी का होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, हिस्टेरिसिस मोटर का नुकसान जो है क्या होता है? हिस्टेरिसिस मोटर का जो है नुकसान क्या होता है? तो करेक्ट आंसर है कि इसकी जो है कम दक्षता होती है, कम शक्ति गुणांक पर जो है काम करता है, कम आघूर्ण लेता है, कम यहाँ पर छोटा आकार होता है, तो ये जो है यहाँ पर इसके नुकसान होता है। अगला क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर का, थ्री फेज प्रेरण मोटर को का स्टेटर जो है किसका बना होता है? थ्री फेज प्रेरण मोटर का जो स्टेटर होता है ये किसका बना होता है? तो ये जो है किसके समान होता है? तो ये जो है किसके समान होता है? थ्री फेज अल्टरनेटर के ये समान होता है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखिए, अट्ठारह यहाँ पर पूछा गया है, मूविंग आयरन एमआई प्रकार के इंस्ट्रूमेंट के लिए किस प्रकार की आपूर्ति की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पर एसी और डीसी दोनों की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, स्वउत्तेजित डीसी जनित्र में अवशिष्ट चुंबक जो है किस पर उपलब्ध होता है? तो ये जो है क्षेत्र कुंडलन पर उपलब्ध होता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पूछा गया है, तीन फेज प्रेरण मोटर का वर्गीकरण जो है किस आधार पर होता है? थ्री फेज प्रेरण मोटर का वर्गीकरण जो है किस आधार पर किया जाता है? तो करेक्ट आंसर है रोटर की संरचना के आधार पर जो है इसका वर्गीकरण किया जाता है थ्री फेज प्रेरण मोटर का।
तो यहाँ पर जो है अभी आज के वीडियो में जो है आप सभी को ट्वेंटी क्वेश्चन बता दिए गए हैं। अगर आप जो है कमेंट करेंगे कि इसका जो है सेकंड पार्ट लाया जाए तो आप सभी के लिए जो है यहाँ पर सेकंड पार्ट भी अपलोड मैं कर दूंगा। तो वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी नई वीडियो आप सभी के लिए अपलोड हो यहाँ पर आप सभी को नोटिफिकेशन मिल सके। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.